पहला ब्रत जिसमें आप कुछ मत खाओ, जैसे आप लोग करते हो, फलार खाते हो, फल खाते हो, कुछ नहीं खाते हो। को प्रदोश का ब्रत, त्रयोध ही सि ब्रत जिसमें तुम खाते हो, भोजन नहीं करते हो। तीन ब्रत मूल हैं, उसमें एक ब्रत है जिसमें तुम भोजन नहीं करते हैं, दूसरा ब्रत, जिस ब्रत में आप किसी प्यासे को पानी पिला रहे हो, भोके को भोजन करा रहे हो, किसी की जिन्दगी में कष्ट चल रहा है और उसके कष्ट को समाप्त करने का प्रयास कर रहे ह यह जो यह वहाई दूसरे नंबर का वरतं ह किसी के चेहरे पर आपके कारण इसमाइल आजाए प्रसनत आजाए कि आपके कारण किसी के चेहरे पर प्रसनता दिखे तो समझ लो यह भी भरत2021 कि बहुत के रहोगे तो ब्रत कहलाएगा जरूरी नहीं कि कुछ नहीं खाओगे तो ब्रत कहलाएगा ब्रत की मूलता ये कहती है कि आप किसी के चेहरे पर प्रसन तला दिये वो भी ब्रत है आप किसी की दवाई का खर्चा उठा लिये वो भी ब्रत है आप किसी बढ़ने वाले बच्चे के पास मे पैसा नहीं आपने उसका खर्चा उठा लिया वो वी ब्रत है वो वी ब्रत है कि आप लोग जो विटले सेवा समींति को जो दान देते हो ना कभी एक बार मोका लगे आपका तो सीहोर आकर एक रजिश्टर हमारे सीहोर में रखा पार रेता है कारेलय पर उसको देखने उस रजिश्टर में जो बच्चे पढ़ने वाले होशियार रहते हैं और उनके माबाप के पास में पढ़ने का पढ़ाई कराने का पईसा नहीं रहता तो उनके स्कुल की फीस महराश्ट के भी कम से कम 35 से 40 बच्चे हैं ऐसे हलक हर प्र का समीति आप जो दान करते हो उससे जमा करते हैं जो बच्चे पढ़ने में होशियार हैं पैसा नहीं उनके पास में खवर करते हैं फिर हमारी समीति का व्यक्ति वहाँ पर जाता है उस नगर के लोगों से सूचना मांगते हैं कि ये बच्चा उसकी आईडी और उस इसकुल का पता निकालते हैं फिर इसकुल वालों से संपर करते हैं कि दीन दाशा कैसी है क्या इस्थिति है पढ़ने में कैसा है फिर उसका समीति उसकी एजुकेशन करा जेते हैं आप केवल दान ये सोचकर नहीं करते कि हमने मंदिर का दान किया गौशाला का दान किया हमने इसका नहीं आपके दान का एक अंश कोई अगर पड़ रहा है कोई विद्ध्याद्यान कर रहा है उसमें भी लग रहा है कि इसलिए हम आप लोगों को बारबार कहते हैं कि आपने अगर एक रुपिया भी विठले सिवा समीति को दिया है तीन दान करो तो पच्चिस बार जाकर देखो तीन दान कौन से पहले नंबर पर कन्या दान करा है तो बेटी के घर पर जाकर देखना कि तुमारी बेटी सुखी है कि नहीं कई बेटी को दुख तो नहीं है दोसरे नंबर पर गवदान गाय अगर किसी ब्रहमन को दिये है तो उसके दरवाजे पर जाकर देखो कि गवमाता की सेवा सही हो रही है कि नहीं हो रही बरना मालूम पड़े कि गाय ने जब तक दूद दिया तब तक तो रगी फिर मालूम प सवस्था है कि नहीं उसको चारा मिल रहा है कि नहीं उसको पानी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा मालूम पड़े दूद के चकर में कोई लेकर चले गया तुमने गवदान कर दी अपने दादा पर दादा के नाम से और मालूम पड़े गाय दुखी है तो हमको दुख होगा तीस इस थान पर लगा की नहीं लगा मालूम पड़े कटोरे में भिकारी ने पैसा लिया सान को जाकर मदीरा में लगा दिया मान साहर में लगा दिया जुमें में लगा दिया विश्वर्ति में लगा दिया वो दान करने से कोई मतलब नहीं कि उस दान का कोई मतलब नहीं बेटी का दान करो तो फचास बर पेले जाकर देखो बेटी सुखी है कि न करो भजन करो इस्मरन करो श्री शिवाय नमस्तु भ्यम जपो या एक लोटा जल महादेव को चड़ाओ ये मत देखना कि दुनिया को अच्छा लगा कि नहीं लगा दुनिया ने क्या कहा उसे मतलम मत रखना जल चड़ाओ तो ये देखना कि अपने दिल को सुकुन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है अपने आप में हमको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा मैं कथा में बेटी हूँ मेरे दिल को अच्छा लग रहा आग लगे बस्ती में अपन रहो अपने को अच्छा लग रहा एक नश्यूंग वो सोच हम क्या सोचते हैं सबसे पहले तयार हो करा आते हैं तो पूछते हैं मैं कैसी लग रही और कहीं का कैद एसी लग रही जैसे हरी घास में भेश चर रही तो कितना बुरा लगेगा हमें नहीं पूछना कि हम कैसे लग रहे अपने को अच्छा लग रहा है ना मैंने जो बस्तर पहना मुझे अच्छा लग रहा है ना मैंने जो धारण करा मुझे अच्छा लग रहा है ना, दुनिया की आदत होती है, जीन्स पेनोगे कोई नी तोकेगा, फटी हुई जीन्स पेनोगे, अरे बोलते जाओ जमके, कोई नी तोकेगा, क्योंकि उनको मालूम है फेसन है, तीशट पेनोगे, कोई नी तोकेगा, जीन्स पेनोगे, कोई नी तोकेगा, मुँपे चाहे तुम कितना भी क्रीम पाउडर लगा लो, बोलते जाओ जमके, कोई नी तोकेगा, शॉपिंग मॉल में कितना भूम लो, कोई नी तोकेगा, पर एक दिन अगर तुमने धोती और कुड़ता और सिर्फे चंदन गले में रुद्राक्ष पेलिया तो तोकेगे, तोकेगे, एक दिन तुमने अगर धोती कुर्ता पेना, सिर्फे चंदन लगाया, गले में रुद्राक्ष की माला, तुल्सी की माला, कंठी पेहनी, तो लोग तोकना चालू कर देंगे, भगत जी, बाबा जी, माराज जी, फिर लोग कहेंगे, ये तो देखा देखी कर रहा, ये तो ढों कर रहा, ये तो परपंच कर रहा, जीन्स पेने तो किसी ने नहीं कहा कि तुम ढों कर रहे हो, पीशट पेने तो किसी ने नहीं कहा कि तुम परपंच कर रहे हो, बाल कटव लिए तो कोई ने नहीं कहा कि तुमने क्या करा पर तुमने जिस दिन दोती कुर्ता पेना जिस दिन तुमने मस्तक पर तिलक लगाया जिस दिन तुमने चोटी बढ़ाई जिस दिन तुमने यग्योपवी धारन करा जिस दिन तुमने गले में रुद्राक्ष पेनना चालू कर उस दिन दुनिया के लोग टोकना चलू कर देंगे यह बाबा जी बन जाएगा यह तो पंडी जी बन गया यह तो बिद्वान बन गया यह तो दोंग कर रहा है यह तो प्रपंच कर रहा है यह तो ऐसा कलर भगवा कलर का खपड़ा धरन कर लिया बस क्योंकि दुनिया के लोग कोई निटोके़ा अच्छी जगा पर बेट होगे के सु नंदरखंड में जाकर बेड़ जाओ की संदरखंड में बैठने यह वी सरम आती है लोग क्या कहींगे मापर है भािजन नठीकर उउड़क तो ऑस्व महापुरान में इसलिए नहीं पहुचते है, लोग क्या कहेंगे ये भी बेटी थी कत्व है